आप सभी को परिच्छा एप्लिकेशन के बारे में बताना है जो बाकी प्लेटफोर्म की तरह है फ्री और पेट दोनों तरह की टेस्ट स्रीज प्रोवाइड कराती है एससे एक्जामिनेशन के लिए यहां पर फुल टेस्ट स्रीज के साथ सब्जेक्ट वाइज और टॉपिक सब्सक्राइब करेंगे अगर सबसे पहले हम गुड़ अपडेट की बात करें गुड़ न्यूज की बात करें जो कि फंटेस्टिक न्यूज है वह यह है कि आपको पता होगा कि एससी सीचसल 2018 में यू एफम का रूल लागू किया गया था जिसके कारण हजारों गया था इस बार के लिए और उसी के तहरत एससी सीचसल 2018 का जो रिवाइफ जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया गया जिसमें 4000 से भी ज्यादा केंडिडेट को सेलेट कर लिया गया है अब यह टाइपिंग टेस्ट के लिए एलिजिबल होंगे और उसके साथ साथ दूफरी जो अपडेट है और दूसरा जो चीज़े की वह जिम यह ओई रूल MTS और सीजियल दोनों दोनों ही एक्जामनेशन पर लागू होगा यह हो गए गुड़ न्यूज की बारे बात आव आते हैं बैड नूज के बारे में यह जो है बैड न्यूज यह बिल्कूल ही ज्यादा एंड एकाउंटेंट टूबी रिकूटेट ट्रो एससी सीजल 2019 से सीजल 2019 के त्रू ओडिटर और एकाउंटेट की कितनी वेकैंसी से जिनको रिकूट किया जाएगा तो आप देख सकते हैं 278 2020 को यह डिसपोज ओफ वी थी अब इसका रिप्लाइब देखिए इसका जो इस तर्फॉर्मेशन साथ बाई यू एज अंडर में जो इन्फॉर्मेशन उसकी जो एंसर और नीचे दिया गया है देखिए अब इसका इंगर रिप्लाइब देखिए नो रिक्वाजिशन ओफ फॉर फिलिंग अफ वेकैंसी फॉर्ड पोस्ट ओफ ओडिटर एंड 19 में दी नहीं गई है मतला इस बार टोटल जीरो वेकैंसी देख रहें आप जीरो वेकैंसी दी गई है अब इसका बहाना क्या बनाया बहाना बनाया गया है डिले इन फॉर्निसिंग इंफॉर्मेशन इस ड्यू टू पैन इंडिया लोगडाउन और एकाउंट ओफ कोविड 19 पैंडेमिक दा सेम इस डेग्रेटेट यह एक बहाना बना लेगी कोविड नाइंटीन के जो ओल इंडिया कोविड नाइंटीन फैला हुआ है इसके कारण इसलिए यहां पर जीरो वेकैंसी दी गई है एक तरफ सरकार बोल रही है कि हम नीट की एक्जामिनेशन करनेट करा आएंगे जेडबल एक एक्जामिनेशन करांगे कोरोना कुछ नहीं है कोरोना एक सिंपल सा फ्लू है और वहीं और सारे डिपार्टमेंट चालू हो रहे हैं से मतलब सारे इंटरनेशनल लेवल पर और सारे स्टेट के चीफ मिनिस्टर के द्वारा प्रोटेस्ट करने के बा आएं वह से डिपार्टमेंट जिसमें हर एक छोटी चीफ्टी चीजों में इसको बहाना चाहिए वह कोविट का माल लीजिए अगर किसी को एक्जामिनेशन देना है ओफलाइन चीजों ग्राउन पर आकर काम करना है तो माना कि वहाँ पर कोवीड एक प्रोब्लम है लेकिन जोन चीजों को ऑनलाइन किया जाना है जैसे वेकेंसिस फाइलाज करनी है कितनी करनी यह सारे काम ओनलाइन कोई भी इंसान घर पर बैठे बैठे कर सकता है तो इन सारी चीजों में कहां से इंटर फेर हो रहा है मुझे पता नहीं चला तो यह एक तरह की लापरवाई है एक बड़े आंदोलन का आगाज हो जाए वीडियो को लाइक कीजिए जय हिंज जय भारत वंदे मात्रम